केवीएस 2022 में बहुत सारे पदों के लिए अभी तक आवेदन लिए जा रहे हैं। अंतिम तिथि 26 दिसंबर 2022 है। इसमें टीचिंग जॉब्स में पीआरटी यानी कि प्राथमिक स्तर, टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट स्तर और पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट स्तर, तीनों स्तर के शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया। इसके अलावा नॉन टीचिंग जॉब्स के भी वैकेंसीज जारी किए गए हैं। इसमें उम्र सीमा को लेकर के बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है अभ्यर्थियों के मन में। लगातार आपके प्रश्न आ रहे थे कि उम्र की सीमा क्या है, कितनी छूट मिलेगी, रिलैक्सेशन कितना मिलेगा रिजर्वेशन के आधार पर। इसके अलावा उम्र का जो थ्रेशोल्ड है वो किस डेट से काउंट किया जा रहा है, इन सबके रिगार्डिंग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से, तो अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, केवीएस में किस प्रकार से आवेदन करना है और विभिन्न प्रकार के फील्ड्स को लेकर के आपके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे कि पासिंग ईयर में क्या भरना है और ये सभी रिलेटेड चीज़ों में आपको क्या भरना है, बोर्ड्स में क्या भरना है, सब्जेक्ट्स में क्या भरना है, तो इन सबके रिगार्डिंग डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप सीरियस हैं इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर के तो निश्चित तौर पर आपको प्रीवियस ईयर पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए ताकि आपको समझने में ये आ, आसानी हो कि आखिर किस पैटर्न पर परीक्षा के प्रश्न पूछे जाते हैं। KVS PRT 2018 और प्रीवियस ईयर के PAPER SOLUTION का डेडिकेटेड प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो सभी वीडियोस को आप एक बार जरूर देख लीजिएगा आवेदन करने से पहले और निश्चित तौर पर परीक्षा के पैटर्न को समझने के लिए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि एज किस डेट से काउंट किया जाएगा। तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे पहले नंबर पॉइंट में the cut off date for determining various eligibility criteria, educational qualification, age limit और एक्सपीरियंस, सब कुछ 26 दिसंबर 2022 तक का होना चाहिए। यानी कि जो अधिकतम आयु है वो 26/12/2022 यानी 26 दिसंबर 2022 तक काउंट किया जाएगा। इससे एक भी दिन अगर आपका ज़्यादा होता है, जो मैक्सिमम AGE LIMIT अभी मैं आपको बताऊंगा, तो आप आवेदन करने के लिए पात्र नहीं होंगे। यानी कि 26 दिसंबर 2022 थ्रेशोल्ड डेट है जिसके अंतर्गत आपको अपनी तिथि को काउंट करना होगा। ठीक है, चलिए अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मिनिमम AGE LIMIT क्या रखा गया है। देखिए, मिनिमम AGE LIMIT का कहीं भी अभी जिक्र नहीं किया गया है क्योंकि अधिकतम वैकेंसीज में 21 वर्ष मांगा जाता है, लेकिन अगर आप इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी उम्र 21 से ज़्यादा ही होगी। कैसे, ध्यान से समझिएगा। 15 वर्ष की आयु में कोई भी अभ्यर्थी हाई स्कूल क्वालिफाई करता है, उसके बाद से 2 साल का इंटरमीडिएट यानी 17 साल का हो गया, 3 साल का ग्रेजुएशन यानी 20 साल का हो गया, और अगर उसने बीटेक किया है तो 4 साल का ग्रेजुएशन यानी कि 21 साल हो गया, और उसके बाद से 2 साल का बीएड या फिर डीएलएड किया होगा तो 21, जो बीटेक वाला अभ्यर्थी था उसकी उम्र 23 हो गई, और जो नॉन बीटेक वाला था यानी सिंपल ग्रेजुएट होगा, बीए बीएससी होगा, तो उसकी उम्र 2 साल और जोड़ देंगे तो 22 साल हो गई। तो वैसे भी आप 22 और 23 मिनिमम आपकी एज होगी अगर आपका कोई भी गैप नहीं है उस कंडीशन में। तो इसलिए AGE LIMIT यहाँ पर रखा ही नहीं गया है मिनिमम का, लेकिन मैक्सिमम का AGE LIMIT रखा गया है वो प्रत्येक पोस्ट के लिए अलग-अलग है। सबसे पहले बात करेंगे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के संदर्भ में यानी पीजीटी के संदर्भ में।
देखिए पीजीटी में वही अभ्यर्थी अप्लाई कर पाएंगे जो बीएड होंगे और जो कि एक तरीके से पीजी कोर्स जिन्होंने कर रखा होगा। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग एज लिमिट की बात करें तो देखिए upper age limit 40 साल मेंशन किया गया है, यानी कि 26 दिसंबर 2022 तक आपका 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि इस दिन तक आपका 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एक भी दिन अगर आपका अधिक हो गया तो आप आवेदन करने के लिए पात्र नहीं माने जाएंगे। यहाँ तक क्लियर। चलिए ये तो हो गया पीजीटी की बात। अब बात कर लेते हैं टीजीटी की। तो टीजीटी के संदर्भ में आप देख सकते हैं पीजीटी का याद रखिएगा 40 वर्ष है, ये मैं अनरिजर्व की बता रहा हूँ, फिर एज रिलैक्सेशन कैसे मिलेगा उसके लिए अलग से बात करेंगे, पहले मैं केवल सबका अपर लिमिट बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद से जब मैं टीजीटी की बात करता हूँ तो देखिए टीजीटी में हम लोग आ चुके हैं। अनरिजर्व के लिए 35 वर्ष यहाँ पर upper age limit डिसाइड किया गया है टीजीटी के लिए। और अब बात कर लेते हैं पीआरटी की। तो पीआरटी का जो एज लिमिट है, यानी कि प्राथमिक स्तर की जो शिक्षक भर्ती होती है उसके लिए जो एज लिमिट रखा गया है, आप स्क्रीन पर देखिए, उसका एज लिमिट है थर्टी ईयर्स यानी कि तीस साल, ठीक है। तो एक बार मैं फिर से आपको कंफर्म करा देता हूँ कि पीआरटी के लिए तीस साल, टीजीटी के लिए पैंतीस साल और पीजीटी के लिए चालीस साल एज निर्धारित किया गया है। ये तो बात हो गया अनरिजर्व के कैटेगरी से संबंधित अभ्यर्थियों के लिए। अब बात कर लेते हैं ऐसे अभ्यर्थी जो किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उनको एज में रिलैक्सेशन किस प्रकार से दिया जाएगा। एज रिलैक्सेशन का कॉलम आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर सबसे पहले अगर आप एससी हैं और एसटी से बिलोंग करते हैं तो मैक्सिमम एज लिमिट में आपको पाँच साल का छूट मिलेगा। यानी कि अगर आप पीआरटी के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं और एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मैक्सिमम पैंतीस साल तक के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, अदर बैकवर्ड क्लास, तो तैंतीस साल तक आप आवेदन करने के लिए पात्र हैं। और अगर आप एक महिला कैंडिडेट हैं तो उस कंडीशन में आपको 10 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, यानी कि उस कंडीशन में आप 40 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप केवीएस के एम्प्लाई हैं तो आपके लिए कोई भी एज बार है ही नहीं, आपकी एज अगर 55 साल भी है तो भी आप आवेदन करने के लिए पात्र होंगे, ठीक है। चलिए इसके अलावा अगर आप तीन साल तक लगातार सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लाई रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं ई नंबर का पॉइंट यहाँ पर मेंशन किया गया है, candidate with three year continuous service in central government provided by provided the post are in same और allied cadres and applicant claiming age relaxation under this para should produce a certificate from employer to the effect that he she is government servant as on the date of advertisement as per GOI rules. यानी कि अगर आप एक केवीएस एम्प्लाई के अलावा आप कोई केंद्र स्तर की किसी आ, किसी भी प्रकार के एम्प्लाई थे तो भी आपको एज में रिलैक्सेशन दिया गया। देखिए केंद्रीय कर्मचारियों के लिए पाँच वर्ष अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो पाँच वर्ष आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आठ साल एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा, और अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो दस साल आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है। ये बात हो गई प्राइमरी के संदर्भ में।
और टीजीटी में भी और पीजीटी में भी आपको अगर आप एक केंद्रीय स्तर के कर्मचारी रहे हैं, किसी भी पोस्ट की बात कर लीजिए, चाहे आप रेलवे में रहे हों या चाहे किसी भी केंद्रीय स्तर का जो भी अगर आप एम्प्लॉय रहे हैं केवीएस के अलावा भी, तो भी आपको एज में रिलैक्सेशन दिया गया है। यहाँ तक क्लियर। ये तो बात हो गई पीआरटी की। अब बात कर लेते हैं टीजीटी की, जिसके लिए upper age limit 35 साल था। तो अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो 40 साल मैक्सिमम आपका age limit हो जाएगा एज रिलैक्सेशन के बाद। और अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 35 साल तो पहले से था और 3 साल आपको और रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि 38 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप एक वुमन कैंडिडेट हैं तो उस कंडीशन में आप 35 साल तो पहले से था और 10 साल और जोड़ लीजिए, 45 साल तक के लिए एलिजिबल हैं। और अगर आप केवीएस एम्प्लाई हैं तो आपके लिए तो कोई age limit है ही नहीं, ठीक है। और अगर आप केंद्रीय कर्मचारी हैं तो उसी हिसाब से 35, अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं और केंद्रीय कर्मचारी हैं किसी भी विभाग में, तो उस कंडीशन में 40 साल तक आप आवेदन कर पाएंगे। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं और केंद्रीय कर्मचारी हैं तो उस कंडीशन में 43 इयर्स तक अप्लाई करने के लिए पात्र हैं। और अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं और टीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और केंद्रीय कर्मचारी हैं तो उस कंडीशन में आप 45 साल तक आवेदन करने के लिए पात्र हैं। ये तो बात हो गई टीजीटी की। अब बात कर लेते हैं पीजीटी के संदर्भ में। तो पीजीटी का जो upper age limit था वो 40 वर्ष था जनरल के लिए। अब किस प्रकार से एज रिलैक्सेशन मिलेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अधिकतम 45 वर्ष तक आवेदन करने के लिए पात्र हैं। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं और पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 43 इयर्स तक आवेदन करने के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। अगर आप एक महिला कैंडिडेट हैं, वुमन कैंडिडेट हैं, तो उस कंडीशन में आप 50 साल तक आवेदन करने के लिए पूरी तरीके से पात्र हैं। और अगर आप केवीएस एम्प्लाई हैं तो आपके लिए कोई भी age limit नहीं तय की गई है। और अगर आप एक केंद्रीय कर्मचारी हैं, चाहे किसी भी विभाग से क्यों ना बिलोंग करते हो और पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में आप 5 साल का जनरल अभ्यर्थियों को रिलैक्सेशन दिया जाएगा, यानी कि अगर आप जनरल हैं तो उस कंडीशन में आप 45 इयर्स तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं और 3 साल तक अधिकतम कम से कम आपने केंद्रीय स्तर की एक तरीके से सर्विस दी है, केंद्रीय स्तर की सर्विस दी है, तो उस कंडीशन में आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं। और अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप 48 साल मैक्सिमम एज तक अप्लाई कर पाएंगे। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और केंद्रीय स्तर के कर्मचारी हैं और पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको 10 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, यानी कि आप अधिकतम 50 साल तक आवेदन करने के लिए पूरी तरीके से पात्र हैं। और जो भी एज काउंट की जा रही है वो 26 दिसंबर 2022 तक के लिए काउंट की जा रही है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि age limit से रिलेटेड जो भी मन में आपके डाउट थे सब कुछ क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।